हलो फ्रेंड्स, I am योगेश उप्ता, NIT कोलेज अलुवर, असिस्टेंट प्रोपेशन इलेक्टिकल डिपार्मेंट आज हम एक टॉपिक पर बात कर रहे हैं, जो है पर्संटेज, पावर, लोस, इन, ट्रांस, मिशन, लाइन हम पर्संटेज, पावर, लोस, इन, ट्रांस, मिशन, लाइन पर डिसकस कर रहे हैं हम फॉर्मुला ड्राइव करेंगे, इसके लिए हम देख रहे हैं इफ दा रजिस्टेंस ओफ ट्रांस्मिशन लाइन इस नेगलेट देन दा पावर डेट कैन बी ट्रांस्मिटेड डिपेंड्स अपन सबसे पहले देखिए कि ट्रांस्मिशन जो रजिस्टेंस ओफ नेगलेट कर दिया गया है और हम यहाँ पे पावर ट्रांस्मिट के लिए कुछ डिपेंड्स कहोते हैं तो सबसे पहले है दा मैगनिटूट ओफ शेंडिंग एंड वी एस एंड रिसीविंग एंड वी आर वोल्टेज सेकिंड डिपेंड क्या करता है दोस्तो दा फेज डिफ्रेंस डेल बिट्विन देम थर्ड है आपका दा पोजिटिव सिक्वेंस रियक्टेंस एक्सवन पर फेज तो सबसे पहले हम क्या करते हैं टोटल ट्रांस्मिटेड पावर पर यूनिट लेंट इस गीवन बाई तो सबसे हम पावर देखते हैं पी जिकल टू वी एस वी आर साइंड डेल अपोन में एक्सवन यह हम इक्क्वेशन नंबर वन मानते हैं अब टांस्मिशन लाइन के अंदर हम कहते हैं कि सेंडिंग एंड वोल्टेज इक्वल टू रिशिविंग एंड वोल्टेज इस गल टू अपल अप्लाइड वोल्टेज वी तो यहाँ पे हम simple सा power निकालते हैं कि यहाँ पर जब हम Vs और Vr जो है जब वो equal हो रहे हमारे यहाँ पे तो यहाँ पे क्या कहेंगे Vs पराबर Vr is equal to V तो Vs की जगे भी V put करेंगे और Vr की जगे भी हम V put करेंगे तो यहाँ पे P is equal to V square sin del upon x1 समीकर number 2 equation number 2 हम मान लेते हैं यहाँ पे Now the line current at unity power factor is given by तो simple हम क्या कहते हैं कि हमारे पास P is equal to root 3 V I cos phi यहाँ पर हम power factor जो हमारा power factor power factor is unity power factor is unity so that cos phi is equal to 1 तो दोस्तों हम यहाँ पे क्या करेंगे तो यहाँ से हम कहेंगे P is equal to root 3 V I और यहाँ से हम I निकालेंगे तो क्या कहेंगे V I तो simple हमारे पास जो equation design होके आएगी यहाँ पे वो आईगी I is equal to P upon root 3 P upon root 3 equation number 3 मानेंगे से हम तो the by putting value of P in equation number 3 तो यहाँ से हम value put करेंगे equation number 3 के अंदर इतने में तो I is equal to हो जाएगा आपका P की value को हम put करेंगे यहाँ पे V square sin del upon X1 यहाँ पे put करेंगे P की जगे तो यहाँ आएगा आपका V square sin del upon root 3 है यहाँ आपका यहाँ से X1 upon down में आ जाएगा equation number 4 total power loss in three phase transmission line तो power loss के लिए हम कहेंगे P loss is equal to 3 I square R where R is the resistance of per unit length of line तो P loss is equal to 3 I come on हमारे पास V square sin del upon root 3 X1 है यहाँ पे हम put करेंगे I की जगे तो V sin del upon root 3 X1 का whole square into R तो power loss is equal to V square R sin square del upon X1 square equation number 5 from equation number 2 and 3 तो यहाँ पे हम percentage power loss बराबर P loss upon P is equal to 100 तो P loss जो हमारे पास था वो P loss हमारे पास है V square R sin square del upon X1 square और simple जो P था हमारे पास वो V square sin del upon X1 तो दोनु value को हम यहाँ पर put करेंगे तो P loss का V square R sin del square upon X1 square upon P V square sin del upon X1 is equal to 100 तो V square से V square cancel out X1 से X1 square cancel out sin del से X sin del square तो percentage power loss R upon X sin del into 100 तो यहाँ जो हम transmission line के अंदर power loss का formula जो है हमारे पास वो यह design होके आजाता है अगर numerical के अंदर percentage power loss निगालना होता है तो वहाँ पर R x1 sin del into 100 करके हम वहाँ percentage power loss निगाल लेता है थैंक्यू दोस्तों आज इतना ही next वीडियो में आपको अवसे upgrade की बात करेंगे ओके थैंक्यू